Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि जब result सेवन्थ ऑफ सितंबर 22 को आ रहा है तो Counseling कब से Start होगी, और साथ ही साथ ये भी चर्चा करेंगे कि 50% private seat जो government fees पर होनी है उसका केस मद्रास हाई कोर्ट में चल रहा है तो उसका क्या अपडेट है, और ईडब्ल्यूएस केस जो सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है उसका क्या अपडेट है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप Counseling के बारे में पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने seat matrix, fees, service bond के बारे में जानकारी, 2022 में कैसे आपको चॉइस फिल करना है उसकी एक लिस्ट दी गई है। तो ये हर एक स्टेट के बारे में अवेलेबल है, हर एक स्टेट का क्या प्रोसीजर है उसके बारे में बताया गया है। All India quota, state, AYUSH, veterinary, MBBS, BDS सभी के लिए ये बुक अवेलेबल है। तो ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। जैसे ही आप इसको डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं वीडियो के बारे में। तो एनटीए द्वारा जारी इंपॉर्टेंट डेट्स पर हम एक बार नजर डाल लेते हैं। तो देखो, अभी जो आंसर की अपलोड होगी, यानी कि आप आंसर की डाउनलोड कर सकते हैं 30 अगस्त से, ये आपको पता चल ही गया है। और उसके बाद में ओएमआर चैलेंज होगा, आंसर की चैलेंज होगा और सेवन्थ ऑफ सितंबर 22 को result आ जाएगा। तो जब सेवन्थ ऑफ 22 को नीट का result आ जाएगा तो MCC की Counseling 20 ऑफ सितंबर 22 से Start होने की पॉसिबिलिटी है और उसके 5-7 दिन बाद स्टेट की Counseling Start होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। इसके बाद में जिन बच्चों का री नीट होना है, मैंने पहले वीडियो बना के बता दिया था कि 6 सेंटर अफेक्टेड हैं, तो उस पर री नीट होना है वो फोर्थ सितंबर 22 को है। 4 सितंबर 2022 को ये Exam है। तो जिन जिन बच्चों का Exam है उनके मेल पर उनको एडमिट कार्ड एनटीए द्वारा भेज दिया गया है। फिर भी इसकी वेबसाइट पर भी लिंक अवेलेबल हो जाएगा, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं इसको। इसके बारे में मैंने पहले वीडियो बना के बता दिया कि कौन से 6 सेंटर हैं, वहां के इफेक्टेड बच्चे कौन-कौन से हैं। तो आप अगर उसमें इफेक्टेड हैं तो अपना एडमिट कार्ड आपके मेल पर आ गया होगा, नहीं तो वेबसाइट से डाउनलोड कर लेना है। जल्दी ही नीट की वेबसाइट पर ये अपलोड हो जाएंगे। अब जो 2022 में Counseling होनी है यूजी की, उसकी पॉसिबिलिटी हम मान रहे हैं कि ये 20 सितंबर 22 से Start हो जाएगी, क्योंकि अभी इसमें कोई अड़चन पैदा होने की संभावना नहीं है, क्योंकि पीजी की Counseling है वो फर्स्ट ऑफ सितंबर 22 से Start होने जा रही है और यूजी व पीजी के सेम रूल्स हैं, तो यूजी की Counseling भी डिले होने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है इसमें।
अब बात करें हम सुप्रीम कोर्ट में चल रहे ईडब्ल्यूएस केस के स्टेटस के बारे में, तो इसकी हियरिंग कंप्लीट हो चुकी है और डिसीजन 30 सितंबर 22 को आ जाएगा। मद्रास हाई कोर्ट में जो 50% seat के regarding एनएमसी रूल का जो केस चल रहा है उसकी भी हियरिंग कंप्लीट हो चुकी है, डिसीजन आना बाकी है और वो केस अभी लिस्टेड नहीं हुआ है। इसी वीक में यानी कि फर्स्ट सितंबर से पहले पहले इसका भी result आ जाएगा। तो जैसे भी ये अपडेट मिलेंगे इसके बारे में हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब जरूर करके रखें। हो सकता है एक छोटी सी इंफॉर्मेशन आपके लिए बहुत काम आ जाए। तो मिलेंगे नई अपडेट्स के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं इजाजत। जय हिंद।